बाजार में अगर आप लिवेश करते हैं और ट्रेड करते हैं तो फिर आपको लिए इंकम टैक्स रिटर्न फाइल करना ये एक थोड़ा कॉंप्लिकेटड प्रोसेस हो सकता है पर इससे आपको डरने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हर बार की तरह हम आपके हित में कई सारी प्रोग्रामिंग लाते हैं और इस बार हम आपके लिए लिए करा रहे हैं टैक्स की पा जहांपर profit book कर रहा है तो क्या करना चाहिए ACT ooh mutual fund है debt mutual funds है F&O trading करी है intraday trading करी है क्या कुछ अलग-अलग के तरीके हैं जहांपर आपको taxja क्षूट मिल सकती है क्या कुछ फाइदे उठाने काफी सारे आपके सवाल है जवाब आपको एक ही जगह मिलेगा और वो है ये tax की प तो वैसे तो बहुत ज़्यादा आज कल मैं वह सारी चीजें नहीं देखता एक साल का यह समय जब मैं भी एक्टिव हो जाता हूं टेक्स को लेकर और सारी चीजों को लेकर और प्रेक्टिकली लोगों को बड़ी प्रफ्रोब्म आती है और लोगों को लगता है कि बाई से तो यह तो बताएंगी कोई भी कुछ भी पूछ लेता है फोन करके या मेसेज करें अनिल जी यह बताओ फिर अपने लगता है यह तो पता होना चीए हमने क्या कि थोड़ी से हमने कोशिश की कि सब पढ़ लिखके सारा जो भी स्ट्रक्चर करके एक बार आपके सामने यह ट लुका हम आसानी से जवाब देंगे तो बेसिक चीज़ें पहले समझते हैं सर अगर आप मार्किट की कमाई की बात करें तो क्या कुछ कमाई होती है मार्किट की जिस पर टैक्स लगता है पांच तरह की कमाई है जिस पर आपको टैक्स देना है सबस्पर अगर आपने कोई खरीदा तो आपको डिविडेंट की इनकम आती है तो कम्मी जो भी डिविडेंट दे रही है उस डिविडेंट पर आपको टैक्स देना है दूसरा आपने डिलिवरी खरीदी और शेर को रखा लेकिन एक साल से पहले पहले बेश दिया शोट टम केपिटल गैन होगा ये शो खेलो इंडिया खेलो सुबह लिया दिन के दिन में जो काम कर लिया वो हो गया आपके इंट्रेडे ट्रेड्स और पांचवा वाइदा करोबार के हमारे अभी वन्यू आज़कल 2020 के बाद से काफी ट्रेडर्स आप्शन में फ्यूचर्स में बड़ा एक्शन करने लगे हैं तो वो एक और कमाई है फ्यूचर्स और आप्शन मार्केट की तो यह पांच तरह की कमाई जनली आप करते हैं मार्केट में निवेश करके फिर रुचाए आप स्टॉक्स खरीदें वाइदा करोबार में ट्रेड करें या फिर मीचल फर्स नियम सिमिलर लाग होंगे नियम स बसे थे खराल से आपको टेक्स देना है अब इसमें एक चीजिज जो इंट्रेस्टिंग होगा एक अब डिविदेंड पर अगर आज विदेंड पर 10% का टेक्स करता है वो टेक्स तभी कटेगा जब आपका डिविदेंड 5000 रुपे से कम का हो अगर 5000 रुपे से जादा का ड ब्याज भर रहे हो. तो आप उस ब्याज का कर्क्चा है, डिविदेन के कमाई के सामने ब्याज का ख़चा आप सेट ऑफ कर सकते हैं. कितना? कमाई का 20%, सब्सक्राइब आपने 1000 रुपए डिविडेन कमाएं तो 200 रुपए तक का ब्याज का खर्चा अब है तो दो लिया था उसी लोन करें जो मैंने इन्वेस्समेंट्ट करें सिर्फ अगर आपने वह इन्वेस्मेंट करने के लिए कोई लोन लिया और उस पर ब्याज दिया तो 20% तक उसका 20% चलिया और TDS भी कटता है आपका दस पर पांच जार उपर से आपको डिविडेंड मिला तो ठीक है सर शॉर्ट टर्म कैपिल गेंस टैक्स शेर खरीदा एक सा टैक्स लेगा फ्लैट 15% एकदम मतलब कोई रेट वेट नहीं एकदम 15% लेगा इसमें STT का डिडेक्शन नहीं मिलेगा क्यों कि STT आप पे करते हैं यानि को सिकूर्टी ट्रांजिक्शन टैक्स क्यों दे रहे हैं ताकि आपको रेट कम मिले नहीं तो अगर समझो मेरी हाइ है और मुझे गेन हो रहा है तो मुझे हैस देना है या 15% ही ले रही है सरकार इसलिए आपको STT का बेनेफिट नहीं मिलेगा लेकिन दूसरे खर्चे ज़रूर कम होंगे जैसे आपने ब्रोकरेज दी, स्टेम डूटी दी, ट्रांजिक्शन चार्जे, सेवी के चार्जे जो लॉटर्म कैपिल गेन्स टैक्स? लॉटर्म में सिंपल है, एक साल से ज़्यादा आप रखेंगे शेर को, तो यह लॉटर्म होगा, चाहे शेर हो, चाहे मुचल फंड हो, एक्विटी मुचल फंड, एक साल से ज़्यादा अगर आपने थोड़ा इंटरस्टिंग है, अगर आपने साल भर में, सारे शेरों में, जितना भी आपका पॉर्टफोलियो है, मुचल फंड का है, शेर का है, सब मिलाके एक लाख रुपए तक का लॉटर्म कैपिटल गेन्स बनाया है, तो उस पर कोई टेक्स नहीं, अच्छा, जीरो, लेकि एक लाख से ज्यादा बनाया है तो दस परसेंट टेक्स लगेगा, एक लाख तक का जो कैपिटल गेन्स बनाया है, जिनको छोटा मुनाफ़ा मिल रहा है, चोटा लाख रुपए तक का जो बना रहे हैं, उनके लिए फिर कर जाएक चलो, इनको लाख रुपए तक चूट कर दो, लाख से ज्यादा अगर ए तो दस परसेंट का आपको बनाया, यहां भी सेम फॉरूला है, एस्टेटी का कोई बेनेफिट नहीं मिलेगा, आप यह नहीं कह सकते हैं, मैंने एस्टेटी भड़ जा तो यह मेरा टेक्स भरा हुआ है, वह इस वाले टेक्स में से कम कर दो, ना तो यह टेक्स माना जाएग और चैप्टर 6 जिन में सेक्शन 80 वाली जो आती ने, 80C वगरा के इनके बेनेफिट आप लेते हैं, इन्वेस्मेंट करके, कोई लाइफ इंशुरेंस ले लिया, कोई पी एफ में डाल दिया, यह सब बेनेफिट इसमें नहीं मिलते हैं, क्यों कि रेट आपकी 10% ही लग रह ना लोंग टर्म केपिटल गिन में मिलेंगे, यह ध्यान में रखी हैं, अच्छा, इंट्रडे ट्रेट पर कैसे टैक्स लगता है सर, जो इंट्रडे ट्रेट है न इसको है न, इंकम टेक्स रिपार्टमेंट मानता है कि यह बिजनिस इंकम है, और वो भी क्या, कुछ अलग तो अब इसको क्या सिस्टम क्या है, का आपको इसको बिजनिस इंकम तो मानना है लेकिन एक अलग हीड देदी इ ऐडिये, इनकरट एकस रिटर्ड में, जिसको डिस्टिंक्ट बिजनिस इंकम बोला जाता है, तो इसमें आप दिखाएंगे, अगर आपके इंट्राडे ट्र कोई इंट्राडे लोस के सामने सेट ओफ कर सकते हैं इसके लावा नहीं और इसका जो टैक्स लेगा आपकी पर्सनल स्लेव उसे साब से लेगा तो इसलिए सेट ओफ में दू ध्यान रखनी चारी साल तक होगा और इंट्राडे इंकम का लोस जो है वो इंट्राडे इंकम के सा अब आते हैं जहां पर काफी इंट्रेस्ट वॉल्यूम और आक्शन बना हुआ है वाइदा कारबार F&O ट्रेट पर कैसे टैक्स देना है देखो F&O ट्रेड में दीप दो तरकी कमाई एक तो फ्यूचर किया रहा है एक आप्शन की ठीक है चाहे फ्यूचर हो चाहे ऑप्शन हो दोनों को इंकम टेक्स डिपार्टमेंट बिजनिस इंकम मान के चलता है ठीक है उनका सिंपल फॉर्बला क्या है कि यह बिजनिस इंक इसको उन्होंने क्लियर कट माना है कि इसको मान लीजीगा बिजनिस इंकम बिजनिस इंकम अच्छा अब आप समझो कोई और बिजनिस करते हैं तो जिस समझो आप कोई प्रोड़क्ट बना रहे हैं उसमें आपने सेल्स की वह आपकी इंकम हुए लेकिन उस प्रोड़क्ट बनान की कोस्ट जो आई है वो आप कम भी तो करते हैं तो कुछ खर्चे ऐसे हैं जो आप कम करते हैं तो इसमें एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है कि जब वाइदा करोबार के सारी कमाई को बिजनिस इनकम माना जाता है चाहे वो ऑप्षिन्स में कि और फ्यूचर्स में क इसमें यहां S.T.T. का बेनिफिट मेलेगा आप S.T.T. को अपनी बिजनिस इनकम में सकम कर लिए ठीक है यानि कि फ्यूचर्स उप्षिन्स की कमाई मासे टन हो चार्जिस आपने दियोंगे ब्रोकरी चार्जिस आपने दियोंगे स्टेम डिटरिय आफ चार्जिस आपने सामने उतने सारे के सारे आपको बिजनेस इंकम के सामने सेट आफ मिल जाएगा यह ज्यान में रखी गाट इट इस सारे उसमें अड़्जस्ट हो जाएगा आराम से अड़्जस्ट होंगे और वो करने भी चाहिए आम तोर पर नहीं लोग यह बड़ी गलती करते हैं उनको वो इंकम जनरेट करने के लिए आपने जो जो खर्चे किये उस खर्चे का आपको बिजनेस खर्चा मानके आपको उसका बेनिफिट मिल जाएगा क्या कुछ और है इस ज़रा बिजनेस इंकम वारी बात है कहां कहा बेनिफिट मिल जाएगा इसमें पहली चीज तो देखो ए फिक है कि आपके खर्चे है तीन रॉपए चार रूपए जो भी फीक है पांस रूपशे का है तो आपका इनकम होंगे 55 रूपए तो 55 रूपए-पर आपका जो भी un ز्के सकते क्यों किसे लगएगा आपकी personal sole bets सब्सेराइब का disparis की हाइस तो पहले क्या वेकि महिए tiempo तो पहले चीज़ तो एस्टिटी का जो पेमेंट है उसको टेक्स मत वानिए खर्चा मानिए और इंकम में से घटाई है यह टेक्स में से घटाने को मिल जाए तो मज़ा आजाए आपको बड़ा फायदा हो लेकिन इसको खर्चा माना जाएगा दूसरा बाकी जो भी खर्चे वो आपके कम होई जाएंगे जैसे कि ब्रोकरेज हो गया ट्रांजिक्शन चार्जिस हो गया सेबी और स्टैम चार्जिस हो गया यह सारे आपके कम हो जाए ठीक है फिर मैं वही करा हूँ अगर आपने सामने ब्याज दिया है तो ब्याज को भी आप डिरेक्शन के तोर पर जाव है जो कैबिलगेंज के टेक्स में हमने का कि स्क्षन स्डि चैप्टर सिक्स आ के बेनेफिरस नहीं में मिलते है यह और सीरी है उसमें अलग-अलग बनेफिर्ट जो आपको मिलते है वह आपके benefits कुछ नहीं मिलेंगे और जहां पर आपको tax अपनी highest slave से दे रहे हो जो आपकी बनती है वहां पर income tax department आपको सारे खर्चे claim करने की भी छूट देता है और आप investment करते हो अब जैसे आपने business income जो भी कर लिए सामने आपको investment करने आप investment करिए section A.T.C. वगेरा में इनमें आपको सब benefit मिल जाएंगे ये सारा का सारा हो जाएगा तो ये इस तरीके से आगे बढ़ना है आपको got it sir, okay mutual funds पर आते हैं sir, mutual fund, mutual fund में पहले में equity की बात करेंगे, equity में तो simple है, जो formula आपका normal share के लिए वही same equity mutual fund, कोई बदलाओ नहीं, तो अगर आपने share खरीदा हो या equity mutual fund की scheme करीदी हो, आप income tax department के लिए same है, एक साल रखा आपने short term होगा, एक साल से ज़्यादा रखा long term होगा, एक साल से पहले आप mutual fund की scheme बेज़ देते हैं, 15% tax देना पड़ेगा, एक साल के बाद बेज़त है, कि equity mutual fund, दोनों में से आप किसी में भी पैसा लगाए, आपका same formula लागू होगा, ठीक है, वहाँ पर कोई नहीं है, debt में थोड़ा समझागा, I think debt में कुछ एक दो ऊपर नीचे वाले changes होते है, equity के मुकाबले थोड़े अलग होता है, क्या कोच होता है, इस बार थोड़ा debt को खत्म होगे, जिसके हम tax planning कर रहे हैं, इस पर अलग है, पहली अपरेल से थोड़ा तरीका बदल गया, तो आपको capital gains का फाइदा मिलेगा, debt mutual में मतलब अगर आपने कभी भी बेचे है, आज बेचे, बाद बेचे, बाद बेचे, दो साल तीन तो आपको capital gains का फाइदा मिले बाद बेचे, तो उसका आपको benefit मिल जाएगा debt mutual fund में, लेकिन अगर पहली अपरेल से अब आप debt mutual fund में पैसा लगा रहे हैं, तो आपको capital gains का benefit नहीं मिलेगा, और आपकी जो personal tax slab है, उसके साफ़ से आपको tax बना पड़ेगा, अब debt mutual fund क्या है, ऐसे mutual fund जिसमें equity का portion 35% से कम है वो debt fund माने जाए, अगर minimum 35% आपके पास equity है किसी scheme में, तो उसको debt fund नहीं मानते है, जो equity fund है, उसके लिए short term, long term के लिए अलग आपको benefit है, 10%, 15% की slave है, लेकिन अगर एक चीज़ हो रहे है, अब index session का benefit आपको उसमें नहीं मिलेगा, short term में आते ही, वो एक difference हुआ है, debt mutual fund में जो दर लगेगी, अब जो है, नए rules के मताबिक आपकी जो personal slave है, उसके हिसाब से लगेगी, वो जहान में रखिए, और साथ ही साथ आपको, अब indexation benefits भी चले गए, indexation benefits खाली, वो inflation के उससे वरता है, अब नहीं मिलेंगे, so debt mutual fund में, अब अगर आपने पहली अप्रिल के benefit है, अब एक और interesting चीज़ पर आते है, crypto, वैसे तो सरकार discourage करती है, आपने भी कहाए कि नहीं है, बट फिर भी कई लोग है, crypto में पैसा डालते है, यह ना बहुत है, काफी लोग ने किया, क्रिप्टो में बहुत clarity है, और crypto में जाला कोई risk और मुश्किल वाला काम है भी नह अच्छा, जो भी आपने कमाया, एक दिन, आज ले आज बेचो, कल बेचो, एक साल बाद बेचो, हफ्ते बर बाद बेचो, जो भी बेचो, 30% आपका flat tax लगी गए इसमें, लेकिन कुछ और नहीं है, जो आपको समझें, अगर समझें, नुकसान किया तो, आपका crypto currency का नुक कोई gain हुए है, short term, long term, या मेरी कोई business income है, crypto का loss किसी और कमाय के सामने, आप set off नहीं कर सकते, crypto का loss अगर set off होगा, तो किसी दूसरी crypto currency में आपने मुनाफ़ा किया, तो ही होगा, बाकी नहीं होगा, तो crypto में एक ही समझें है, कि आपका loss जो है, वो set off करने के आपको facility नहीं है है, यह समझ लीजी, यह बड़ी दिक्कत है, हाँ, एक currency समझो, आपने bitcoin में क्यार कोई दूसरी currency है, वहाँ आप कर सकते हो, लेकिन otherwise आपके पास नहीं, option नहीं, ओके, got it sir, चलिए, crypto में अलग तरीका का tax से ध्यान रखे हो, और highest उसमें लगता है, आखरी दो-तीन चीज़े आनल जी बात करनी है, कौन सा ITR फाइल करना है, इस पर भी थोड़ा-थोड़ा confusion हो जाता है, तो अगर मैं F&O trader हूँ, तो फिर मुझे कौन सा ITR फाइल करना है, वाइदा करो market traders के लिए तो फिर आपकी कमें होगी business income, business income के इसाफ़ से आपको income tax return number 3 फाइल करना है, अगर आ business वाली category में आते हैं, salary वाली category में आते हैं, तो उस हिसाफ़ से return बर सकते हैं, especially वाइदा करो market traders को ITR 3 फ़रना है, और capital gain अगर आपने कमाया है, तो फिर धियान रखना है, क्योंकि काफी सारे जो आप बात भी कर रहे हैं, पिछले तीन साल में नई investors आए हैं, number of DMAT accounts बढ़े मार्केट में काफी लोगों ने अपने capital gains भी बढ़े होंगे, कुछ basic चीज़े तो फिर ध्यान में रखनी हो सर, इस tax season में जाते हैं, इसमें एक चीज़ जरूर है कि, generally income tax में जो आपको दिक्कत हैं आती है, वो दिक्कत है यह आती कि, कौन सी income को आप business income माने, और कौन सी income क को आप capital gains माने, तो इसमें आपके लिए बड़ी समझ जाती है, तो उसके लिए आपको एक काम करना चाहिए, आप अपना trading account अलग रखें और investment account अलग रखें, ताकि आप यह कह सकते हैं, ताकि दोनों income आप भी mix नहों, trading account पर जो भी आप trade कर रहें, income हो रही है, उसको अलग अलग से business income मान ले, distinct business income मान ले, intraday trade के अगरे हैं, तो उसकी अलग आपको लगे, और अगर आपकी business income है, तो अलग taxation होगा, और अगर आप investment income है, तो आप capital gains वगिरा के सारे benefit ले पाएंगे, यह आपके लिए बड़ा फाइदा है, यह होगा, बहुत दो शुक्रिया अलजी, झाइदा अलगा झाइदा, होगाइदा मान ले अलग अलग